ये बताइए, चंद्रशेखर रावण, लोग कहते हैं कि बसपा इस नाम को सुनते ही असहज हो जाती है कि एक उभरता हुआ दलित नेता है और वो mayawati जी की जो लेगेसी है उसको क्लेम कर रहा है। क्या चंद्रशेखर रावण के साथ कभी बसपा ने किसी भी स्तर पर संवाद की कोशिश की? कोई कम्युनिकेशन है आप लोगों के बीच?
नहीं, किस चीज़ का संवाद उनसे करेंगे जब वो कह रहे हैं कि हम उनसे किस बात का संवाद होगा? वो बहुजन, उनके जो लोग उनके साथ में जो कहते हैं मेरे साथ में आए थे, वो सब भी छोड़ गए उनको। आपने देखा उनके सारे जितने उन्होंने पार्टी बनाई थी, भीम आर्मी नाम से चलाया था, उसके सब लोगों ने तो bahujan samaj party को ज्वाइन कर लिया। नब्बे प्रतिशत लोगों ने तो खाली जो हमारी ही मीटिंगें थी पूरे प्रदेश में, हर ज़िले के ज़िले ज़िले में जा कर के सबसे ज़्यादा उनके जो कहने के लिए थे कि उनके साथ में तो उन्होंने पार्टी को पूर्व अध्यक्ष ने भी करा, सबने कर लिया आगे। आज उनकी स्थिति क्या हो गई है आपने देखा ना कि वो आज कल के रोज़ किस तरह से वो दुखी होकर के खुद ही बयान दे रहे थे, रो रहे थे कि हमारी बेइज्जती कर दी, हमको दो महीने से यहाँ लटका के रखा, बैठाल के रखा, और कह रहे हैं एक टिकट ले लो झुंझुने के नाम पे, और और मिल भी नहीं रहे हैं और बात भी नहीं कर रहे हैं, और मैं मैं पड़ा हुआ हूँ दस बजे।
हाँ, वो यहाँ आए और फिर बयान आया, पर अखिलेश यादव ने कहा कि उन्होंने किसी को फ़ोन किया, हम दो सीटें दे रहे थे और फिर उसके बाद गठबंधन से इनकार कर।
तो तो अब आप समझ सकते हैं कि आज के रोज़ देखिए बहन mayawati जी और बहुजन समाज के लिए, बहुजन समाज जो दलित समाज है और लोग हैं जो पिछड़े वर्ग
उसमें चंद्रशेखर रावण जैसे नेताओं की गुंजाइश है।
पिछड़े वर्ग समाज के लोग, ये लोग जो हैं आज सब लोग जो हैं बहन mayawati जी को देख रहे हैं कि उन्होंने कितनी संघर्ष किया, कितनी लड़ाई की और कैसे आज उनके लिए आज भी तटस्थ खड़ी हुई हैं। और जो लोग खाली सेल्फ इंटरेस्ट में उनको वो सोचते हैं कि मैं इनको कमज़ोर कर लूँगा, बहन mayawati जी को कमज़ोर कर लेंगे, और इस नियत में आप दूसरी पार्टियों के साथ में या किसी के साथ में, किस पार्टी के साथ में आप जाना चाहते थे, आज कल आप कह रहे हैं साथ में, ये क्यों नहीं बताया उन्होंने कि उस पार्टी में हम जाना चाहते थे जिन्होंने मेरी आज बेइज्जती कर दी, और मैं उस समय भूल गया था कि ये तो वही पार्टी है जिसने कि संसद के अंदर रिजर्वेशन का बिल फाड़ा, जिसने कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का बिल फाड़ा, फड़वाने का काम किया था।
ये तो आप लोग भी 2019 में भूल गए थे लोकसभा चुनाव के दौरान, आपने भी उसी सपा से गठजोड़ किया।
देखिए देखिए यही नहीं, उन्होंने ये भी नहीं उनको याद रहा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने 2000 उस समय फड़वाने का जो काम किया था किया था उन्होंने मान्यवर काशीराम जी के नाम से जो यूनिवर्सिटी बनी थी उसको नाम बदलने का काम किया। उन्होंने यहाँ पर डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के नाम पे जो पार्क था उसका नाम बदलने का काम किया। उन्होंने तीन तीन जिले जो बहुजन समाज में जन्मे महापुरुष थे, चार चार जिले, उनके नाम बदलने का काम किया आते ही। उन्होंने स्कॉलरशिप ख़त्म की शेड्यूल कास्ट की। उन्होंने जो बच्चे बाहर पढ़ने जाते थे फ्री उनको पढ़ाई का इंतज़ाम बहन mayawati जी ने कराया था, उसको रोकने का काम किया। उन्होंने एक दो काम किए। तो ये हम तो
आप कह रहे हैं कि चंद्रशेखर रावण को ये सब याद रखना चाहिए था।
तो हम कह रहे हैं कि
तो लोग पूछेंगे ना कि आपको भी तो याद रखना चाहिए था, 2019 के लोकसभा में आपने गठजोड़ किया।
नहीं, हमको देखिए देखिए हमने गठजोड़ किया तो उसके बाद हमने तुरंत छोड़ भी इसीलिए दिया ना कि कटु अनुभव हुआ, देखा कि हमने कि किस तरह का नतीजा निकला।
सपा वाले कहते हैं कि कटु अनुभव हमारा हुआ, वो तो जीरो से दस पे पहुंच गए, हम पाँच के पाँच पे रह गए।
देखिए, हमारे जहाँ पर जितने वोट परसेंटेज था उस समय उतना वोट परसेंटेज हमारा बरकरार रहा, हम सीट जीते। और नंबर ऑफ सीट, देखिए वोट वोट परसेंटेज तो हमारा पहले जितना था चौदह में हमने आपको बताया था।
लेकिन नंबर ऑफ सीट्स कम हो गई और तब उतना वोटिंग परसेंटेज। नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ चौदह में आप जितनी सीटों पर लड़े उसके मुकाबले 2019 में आप आधी सीटों पर लड़े और वोट परसेंटेज आपका उतना ही रहा।
हाँ,
तो उनका कहना है कि इसलिए क्योंकि साइकिल वालों ने भी जाके हाथी पे बटन दबाया।
साइकिल वालों ने अगर दिया होता तो साइकिल वालों, देखिए ये सबको मालूम, पूरे देश को मालूम है कि bahujan samaj party का ही ऐसा वोट है जो कि ट्रांसफरेबल वोट है। और अगर इन वोट इनका ट्रांसफरेबल होता तो फिर इन्होंने तो बहुत से गठबंधन किए, कहाँ कहाँ अब की बार भी गठबंधन किए हैं। अब की बार आप लिस्ट उठा के देख लीजिए, गठबंधन का जब 10 मार्च को रिजल्ट निकलेगा तो जितनी भी जिसके जिसके साथ गठबंधन किए हैं उनकी सीटों का हाल देख लीजिएगा आप। जो आज हम कह रहे हैं वो उस समय आपको फिर से खुलासा हो जाए कितना वोट ट्रांसफ़र किया और कितने, क्यों वो सारी सीटें हारे।
इस पर बहुत बात होती है कि बसपा के पास वो ताकत है कि वो अपना वोट बैंक, कोर वोट है, उसको ट्रांसफ़र करवाने की हैसियत रखती है। कई लोगों ने यह भी कहा, और चूंकि आप मीडिया से बात करते हैं तो वो सवाल भी आपसे पूछे जाते हैं और आप फ्रंट पे भी रहते हैं, कि बड़ा एक बड़ा प्रयोग हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, जब नई बनी समाजवादी पार्टी और उन्नीस सौ चौरासी में बनी बसपा का गठजोड़ हुआ, नारा लगा, मिले मुलायम कांशी राम, हवा हो गए जय श्री राम। तो ये जो इक्यानवे से बीजेपी के पक्ष में लहर बन रही थी वो रुक गई। जब उन्नीस में फिर से ये गठजोड़ गठजोड़ हुआ तो फिर ये नारा लगा। फिर लोगों ने कहा कि इस नारे के लगते ही satish chandra mishra असहज हो गए, क्योंकि ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने दो हज़ार सात के पहले बसपा की मीटिंग्स में जय श्री राम का नारा लगवाना शुरू किया था। और आपने खुद ही कहा कि तब कई लोग इससे शुरुआती दौर में असहज हुए। और satish chandra mishra को लगा कि अगर ये सपा-बसपा का गठजोड़ लोकसभा के बाद दो हज़ार बाईस के विधानसभा में भी चल गया तो उनके और जो वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, वो कहते हैं कि आप बीजेपी के अपने मास्टर्स को खुश रखना चाहते हैं, इसलिए सपा को आपने इंश्योर किया कि बसपा से स्टेटमेंट आए, mayawati जी की तरफ से ऐसे स्टेटमेंट आए कि ये गठजोड़ लोकसभा चुनाव के बाद खत्म हो जाए। क्यों कहते हैं वो लोग ऐसा?
<laughs> देखिए, ये तो हास्यास्पद से चीज़ें हैं और प्रश्न भी जो लोग रे, रेज करते हैं वो भी उनको भी समझना चाहिए कि शायद जितना बीजेपी के विरोध में पार्लियामेंट के अंदर राज्यसभा से लेकर के राज्यसभा से बाहर और पिछली छियानवे मीटिंगों में uttar pradesh में जितना उनके विरोध में हमने बातें रखी हैं, उनका खुलासा किया है, उतना किसी ने नहीं किया, किसी पार्टी ने नहीं किया हुआ जितना कि हमने किया बीजेपी का। तो बीजेपी के लोग तो ये कहते हैं कि आ, उनका उनका ये आरोप कि समाजवादी पार्टी से गठजोड़ कराने का काम हमने करा दिया बीजेपी को नुकसान पहुंचाने के लिए, बीजेपी को नुकसान पहुंचाने के लिए।
अच्छा, कैसे हुआ था वो वो बातचीत कैसे हुई थी? नहीं नहीं, मैं ये जानना चाहता हूँ सर।
तो अजीब सा है कि वो कहें कि बीजेपी कि वो कहें कि इन्होंने गठजोड़ करा दिया बीजेपी को नुकसान पहुंचाने के लिए, और बीजेपी और ये कहें कि इन्होंने बीजेपी को फ़ायदा कराने के लिए गठजोड़, अरे गठजोड़ देखिए, गठजोड़ हुआ था, गठ गठजोड़ नहीं, गठजोड़ जब भी हुआ, गठजोड़ होने के बाद गठजोड़ बना के रखने की बात भी होती है।
हाँ, तो सब आप पे इल्जाम लगा देते हैं। कैसे हुआ था, क्या वो पूरी?
आपने देखा होगा जब बहन mayawati जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसको उठा के फिर से वापस देख लीजिएगा, उन्होंने क्या कहा था।
जी।
उन्होंने कहा था पिछले एक महीने से तीन बार फ़ोन किया और बातचीत करने के लिए, ठीक है रिजल्ट जो आए आए, फिर देखा जाएगा, लड़ाई लड़ी जाएगी, लेकिन तीन बार फ़ोन करने के बाद भी वो फ़ोन पर नहीं आए और, और वहाँ और बातचीत नहीं की, तो ऐसे में गठजोड़ आगे कहाँ चल सकता है?
अखिलेश यादव?
जबकि तो और भी चीज़ें थी, उन्होंने सब कही थी, उन्होंने कहा था। तो इसमें ये कहना कि देखिए दिक्कत क्या है सबको, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, उनके खिलाफ खुल करके हमने बातें रखी हैं, सब बातें रखी हैं। जब हम चाहे जब उनकी सरकार uttar pradesh में थी तो शायद सबसे ज़्यादा खुल करके हम ही ने बोलने का काम किया। भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही, पिछले पाँच वर्षों में उठा के देख लीजिए, अभी से नहीं चौदह से देख लीजिए, जब पहला हमारा भाषण उनकी सरकार बन के आई थी तब हमने जो राज्यसभा में कहा था, खोल के देख लीजिए, लोगों ने कहा कि आप इतना ज़्यादा विरोध में बोल रहे हैं। हमारा, हम अपनी पार्टी की बात रखते हैं, हम अपनी पार्टी का जो और पार्टी का जो हमारा एक उद्देश्य है, पार्टी जो जिस लाइन पे चलती है, पार्टी की जो सोच है जनता के लिए, हम उसके हिसाब से चलते हैं। और हम कभी भी, चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी, जब हम जिसके साथ में, हम उसके साथ में, और जो हमारी पार्टी की रणनीति होगी, जो पार्टी की हमारी नीति है, जो सोच है, हम उसमें चलते हैं। हम किसी के दबाव में या किसी के पक्ष में, लोग कुछ भी कहते रहें, कुछ लोगों को ये परेशानी तो होती ही है ना कि सतीश मिश्रा क्यों बैठे हुए हैं, सतीश मिश्रा क्यों, हम लोग तो इधर उधर हो गए, सतीश मिश्रा क्यों नहीं इधर उधर हो रहे हैं।